Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please like this video. Okay, so start करते हैं आपकी रीडिंग को, देखने की कोशिश करते हैं कि आप इस PERSON से क्यों मिले हैं। ओके, देखिए, अ, यहाँ पर यूनिवर्स ने आपको इस PERSON से क्यों मिला है। पहले ही एनर्जी क्वीन ऑफ कप्स का आया है। You know what, जब मैंने क्वीन ऑफ कप्स देखा डियर तो मैं समझ गई। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को। और जो कोई भी पर्सनल रीडिंग लेना चाहता है वो मेरे चैनल पर दिए हुए नंबर से कांटेक्ट कर सकता है। जो भी आपको डिटेल्स मिलेंगी वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी और चैनल पर मिल जाएंगी। ओके, comment section में कोई भी डिटेल आपको नहीं मिलेगी। comment section में जो नंबर मिलता है वो गलत है। आप चैनल पर जाइए या डिस्क्रिप्शन में जाइए। ओके, और दोनों जगह आपको सेम नंबर मिलेगा। सो जो भी पर्सनल रीडिंग के लिए लेना चाहते हैं वो वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। पहली एनर्जी आई है क्वीन ऑफ कप्स की। तो यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स ये शो करता है कि आप इस PERSON से क्यों मिले हैं। आप इस PERSON से मिले हैं ताकि आपका इमोशनल साइड बैलेंस हो सके, क्योंकि देखिए एनर्जी शुरू हुई है क्वीन ऑफ कप्स पे और बॉटम पे एनर्जी आई है क्वीन ऑफ शॉर्ट्स। आप देख रहे हो, मैं आपको कार्ड ही दिखा देती हूँ। कार्ड शुरू हुई है क्वीन ऑफ कप्स से, यहाँ से एनर्जी स्टार्ट हुई है और, अ, बॉटम से आए थे क्वीन ऑफ शॉर्ट्स। तो ये दोनों कार्ड्स बात कर रहे हैं कि यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक, यहाँ तक जाने का सफ़र ये आपको तय करना था। मतलब इमोशनल से थोड़ा प्रैक्टिकल बनने तक का सफ़र आपको तय करना था और इस सफ़र को कंप्लीट कराने के लिए ये PERSON तो आपकी लाइफ के अंदर आए हुए थे। ठीक है, ओके, तो आप इस PERSON से क्यों मिले? देखिए यहाँ पर ऐसा नज़र आता है कि जब आप इस PERSON से मिले तब बहुत ही ज़्यादा इमोशनल थे, बहुत इमोशनल, और इमोशनल होने के साथ साथ बहुत सारी चीज़ों का डर भी आपके अंदर था, कई चीज़ों से डरते थे आप, बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव इंसान थे। आपको लगता था आप हर चीज़ को प्रोटेक्ट कर लो, आप इसे भी बचा लो, आप उसे भी बचा लो, आप इसको भी प्रोटेक्ट कर लो, आप उसको भी प्रोटेक्ट कर लो। जब धीरे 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 आप you know आगे बढ़े तो आपको ये रियलाइज़ हुआ कि इतने सारे लोगों को मैं कैसे प्रोटेक्ट कर सकता हूँ, या फिर सबको प्रोटेक्ट करना मेरी ज़िम्मेदारी नहीं है, ये ज़िम्मेदारी ईश्वर की है। मैं सिर्फ अपना कर्म कर सकता हूँ, कर्म कर सकती हूँ, और जितना मुझसे हो पाता है मैं उतना ही कर सकता हूँ। सबको प्रोटेक्ट करना, सबका ध्यान रखना, सबका ख्याल रखना, हर चीज़ करना, ये सब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। पहले आप क्या था, बहुत भावनाओं में बहते थे। जब ये PERSON आपकी ज़िंदगी के अंदर नहीं आए थे तब बहुत ही भावनात्मक इंसान रहे हैं आप। भावनात्मक तौर पर जो इंसान है आपको इमोशनली मैनिपुलेट कर लेता था, अपनी मर्ज़ी से चला लेता था, आपसे काम निकलवा कर फिर आपको बेवकूफ़ समझ लेता था। आपसे ही काम निकलवाया, आपने मदद भी करी और उसके बाद उसने आपको ही बेवकूफ़ घोषित कर दिया। इस तरीके की इमोशनल एनर्जी आपके अंदर रही है, जहाँ पर लोगों ने आपको बहुत ज़्यादा पागल बनाया है। इस PERSON के आने के पहले लोग आपसे काम भी करवा लेते, और आप इतनी ज़्यादा भावना, इतनी ज़्यादा भावनाएं आपके अंदर थी, इतने भावनात्मक इंसान आप रहे हैं कि भावनाओं में बहकर, ठीक है, इमोशंस में आकर आप लोगों की इतनी मदद कर देते थे, इसको भी करना है, इसके लिए भी करना है, उसके लिए भी करना है, उसके लिए भी करना है। फिर आपको धीरे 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 इस PERSON के आने के बाद ये चीज़ समझ में आई कि भाई सबके लिए करना है, फिर मैं कहाँ हूँ, ठीक है, मुझे मेरे लिए भी तो करना है, मैं अपने आप को छोड़ दूँ क्या? नहीं। फिर आपको ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि मुझे मेरे लिए भी करना है, ओके। देन यहाँ पर कार्ड आता है पेज ऑफ कॉइन्स का एंड टेन ऑफ कॉइन्स का। You know what, आप बहुत, आपके अंदर ना बहुत बचपना रहा है। आप भले ही कितनी भी उम्र के इंसान हो, 25, 30, 35, 40, 45, लेकिन आपके अंदर एक जो कहते हैं ना कि इमोशनल हार्ट जिस व्यक्ति का होता है उसके अंदर हल्का फुल्का आपको बचपना दिख जाएगा, क्योंकि उसके अंदर ना भावना ज़्यादा है, और जिसके अंदर भावना ज़्यादा है वो दिमाग का इस्तेमाल कम करता है, वो लॉजिकल कम होता है, प्रैक्टिकल कम होता है, बुद्धि का इस्तेमाल कम करता है, अपनी इमोशंस में आकर डिसीजन लेता है, हमेशा अपने दिल का ज़्यादा इस्तेमाल करता है। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर बचपना भी बहुत ज़्यादा रहा है, जहाँ पर आपने हमेशा ऐसा किया है कि अपने हिस्से की चीज़ दूसरे को उठा कर दे दी, दूसरे की, दूसरे का तो आपको कुछ मिला नहीं अपना और आपने दूसरों में बांट दिया। इस तरह की एनर्जी आपकी बहुत ज़्यादा रही है। और ठीक है, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी होती है, अच्छा होना बहुत अच्छा होता है, लेकिन बेवकूफ़ होना गलत होता है, ठीक है। यूनिवर्स कभी नहीं कहता कि आप अच्छे मत बनो, ठीक है, हमेशा वो कहते हैं कि अच्छे बनो, अच्छे कर्म करो, सब कुछ करो, बेवकूफ़ मत बनो, क्योंकि ये दुनिया बेवकूफ़ आपको बनाती है, ठीक है, आपको फ़ायदा उठाने की हमेशा कोशिश करती है। जहाँ पर आपको लग रहा है कि यहाँ पर इंसान को ज़रूरत है, यहाँ पर मुझे मदद करनी चाहिए, वहाँ मदद करो। जहाँ पर आपको लग रहा है कि इंसान बेवकूफ़ बना रहा है, फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है, वहाँ पर अपने दिमाग का इस्तेमाल करो।
अपने विवेक से सोचो। तो यहाँ पर ऐसा ही मैसेज निकल कर आ रहा है, ठीक है, पेज ऑफ कॉइन्स और टेन ऑफ कॉइन्स, क्योंकि आपके अंदर ना वो मैच्योरिटी की कमी थी कि आप सामने वाले को समझ पाओ कि ये रियल में कैसा इंसान है या फिर ये आपका फ़ायदा उठा रहा है। ये चीज़ें आपको कभी समझ में नहीं आती थी। आपको बस एक चीज़ समझ में आती थी कि मैं अच्छा तो दुनिया अच्छी, पर ऐसा नहीं होता है। आप कितने भी अच्छे हो, दुनिया इतनी अच्छी नहीं है। आपको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए थी पहले ही, ठीक है, कि आ, मुझे ना हमेशा थोड़ा स्मार्टनेस के साथ रहने की ज़रूरत है। अच्छा रहना अच्छा रहना अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा स्मार्ट रहना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। लोग सोचते हैं कि हम अगर अच्छे हैं तो हम हमारा लोग फ़ायदा उठाएंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप अच्छे रह के भी स्मार्ट रह सकते हैं। आप श्री हरि के व्यक्तित्व को फॉलो कर सकते हैं, श्री हरि का कोई फ़ायदा नहीं उठा सकता, ठीक है। वो आ, मतलब ऐसे थे भगवान कृष्ण की जब हम बात करते हैं कि वो आ, अच्छे भी थे, अच्छे कर्म हैं उनके, सब कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन इतने स्मार्ट थे कि कोई उनका फ़ायदा नहीं उठा सकता। इस तरीके का व्यक्तित्व होना चाहिए। इंसान सोचता है अगर मैं अच्छा हूँ तो मेरे को तो ऐसी ज़िंदगी जीनी पड़ेगी क्योंकि मैं आ, लोग मेरा फ़ायदा उठाएंगे, लोग मेरा नुकसान कर देंगे। ऐसा नहीं होता। आप थोड़ा स्मार्ट बन के रह सकते हैं, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो आपकी बुद्धि का आप इस्तेमाल कर सकें, ये चीज़ सिखाने के लिए आपके पर्सन आपकी लाइफ के अंदर आए, जिन्होंने आपको ये रियलाइज़ करवाया कि इमोशनल नहीं, थोड़ा प्रैक्टिकल बनो। इमोशनल अच्छी बात है, आप इमोशनल हैं। तो पहले ये इंसान आपकी लाइफ के अंदर आए, आप इन्होंने आपके साथ एक इमोशनल कनेक्शन बनाया। उसके बाद इन्होंने आपको you know आपका सेकंड साइड दिखाया कि आपको ये रियलाइज़ करवा के कि आप मतलब आपको चीटेड फील हुआ इस पर्सन के साथ, या आपको लगा कि ये पर्सन आपका फ़ायदा उठा रहे हैं, ताकि आपको ये समझ में आए कि लोगों का आ, मतलब लोगों के साथ कैसे डील किया जाता है, ठीक है, लोगों को किस तरीके से परखा जाता है। ये चीज़ इस पर्सन ने ही आपको सिखाई है। क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स क्लियरली ये दिखाती हैं कि कहीं ना कहीं आपने इस पर्सन से ये चीज़ सीखी है कि भाई किसी को कभी अपना फ़ायदा मत उठाने दो, कभी किसी को you know इतना इमोशनल होकर किसी से कनेक्ट मत हो कि बाद में आपको पछताना पड़े। सो यहाँ पर इस पर्सन ने ही आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनाया और इस इसी ये इस खास मकसद से इस पर्सन को आपकी लाइफ के अंदर यूनिवर्स द्वारा भेजा गया था। दूसरा यहाँ पर कार्ड है नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स और नाइन ऑफ कॉइन्स। आपके अंदर एक और एनर्जी भी रही है कि आप अपनी खुशियों के लिए हमेशा दूसरों पर निर्भर रहे हैं, ठीक है। आपने कभी अपनी खुशियों को पूरा करने के बारे में खुद से नहीं सोचा, आप हमेशा एक ना एक ऐसे व्यक्ति को तलाशते रहे जो आए आपकी ज़िंदगी में, आपकी खुशियों को पूरा करे, आपको पूरा करे, आपको जो आपकी अधूरी इच्छाएं हैं उनको पूरा करें, ठीक है। आपकी अभी मैं कुछ समय से बहुत सारे लोगों की जर्नी मैंने कंफर्म की है, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने अपनी जर्नी कंफर्मेशन लिया है। उस जर्नी कंफर्मेशन पर्सनल रीडिंग में, उस जर्नी कंफर्मेशन में मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि कुछ लोग थे जो वास्तव में you know मतलब किसी डिवाइन जर्नी का पार्ट है, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जिनकी स्पिरिचुअल जर्नी यूनिवर्स ने ट्रिगर की और स्पिरिचुअल जर्नी उनकी शुरू होने के बाद कोई इंसान उनकी लाइफ के अंदर आया जिन्होंने उनके डीप इमोशंस जो थे उनको सरफेस किया, क्योंकि कोई तो चाहिए था जो उनकी डीप इमोशंस को सरफेस करता। तो डीप इमोशंस को सरफेस किया यूनिवर्स के द्वारा, खास तौर से वो इंसान उनकी लाइफ में भेजा गया।
जिसने उनके डीप इमोशंस को सरफेस किया, तो उन्होंने उस इंसान को ऐसा समझ लिया कि ये मेरा डिवाइन काउंटर पार्ट है, यही तो है जो, क्योंकि साइंस उन्हें दिख रहे थे, साइन उन्हें इसलिए दिख रहे थे क्योंकि वो अवेकनिंग की जर्नी में है, ठीक है। तो स्पिरिचुअल साइंस उनको सारे मिल रहे थे, उनको नंबर्स दिखाई दे रहे थे, उनको सब चीज़ें दिखाई दी थी। बट यहाँ क्या बात थी कि वो जो, अम, वो जो उसे अपना रियल डिवाइन काउंटर पार्ट समझ रहे थे, तो एक्चुअली में उनका रियल डिवाइन काउंटर पार्ट नहीं था, वो उनकी लाइफ में उनके इमोशंस को ट्रिगर करने आया था ताकि उससे रिलेटेड जितनी भी क्लेंजिंग है वो हो सके, इमोशन सरफेस आ सके। तो मतलब किसी से इमोशनली कनेक्ट आपको होना था तो आप इस PERSON से हो गए, ठीक है। और ये मतलब उनसे हो गए, उस वो जो मैं रीडिंग कर रही थी उसमें मैंने देखा तो वो मतलब ऐसे नहीं था कि कोई आपके डिवाइन काउंटर पार्ट है या फिर उनके साथ आपकी कोई जर्नी है, आगे यूनियन है, ठीक है, या फिर आगे कोई मैरिज का सीन है। नो, वो जस्ट आपके इमोशंस को ट्रिगर करने आए थे, आपका, आपके दोनों साइड्स आपको दिखाने आए थे, पॉजिटिव और नेगेटिव। और जैसे ही उन्होंने अपना काम किया, आपकी बहुत हद तक क्लेंजिंग हुई, उसके बाद वो इग्नोर करना स्टार्ट कर दिए, इग्नोर करना स्टार्ट कर दिए क्योंकि उनके साथ आपका आगे कोई फ्यूचर या सिनेरियो है ही नहीं, ठीक है। इस तरीके की मैंने कुछ, अ, रीडिंग्स की और उसमें मुझे इस तरीके के मैसेजेस मिले। तो मतलब यहाँ पर ये भी नाइन ऑफ कॉइन्स से नाइन ऑफ शॉर्ट्स निकल कर आया है, जो इसी चीज़ की बात कर रहे हैं कि आप अपनी खुशियों को, खुशियों के लिए हमेशा दूसरों पर निर्भर रहे हैं। नाइन ऑफ शॉर्ट्स, आपको हमेशा वैलिडेशन की ज़रूरत होती थी, हमेशा कोई आपको खुशियाँ दे तो ही आप खुश हो पाते थे, हमेशा कोई आपको अप्रिशिएट करे तो ही आप अपने आप को अप्रिशिएट कर पाते थे। बहुत ज़्यादा सेल्फ लव की कमी थी। तो जब आपकी ये इंसान आपकी लाइफ के अंदर आए तो इन्होंने आपके सेल्फ लव को मिरर किया, जिसमें आपको बहुत लैक देखने को मिला। यहाँ पर आप हमेशा मांगते रहे दूसरों से कि मेरी खुशियाँ पूरी कर दो, आपने कभी खुद से खुशियाँ पूरी करने की कोशिश नहीं की। यहाँ पर नाइन ऑफ कॉइन्स ये दिखाता है कि अब फाइनली वो चीज़ आई है आपके अंदर कि आप, आप अपनी खुशियों को पूरा करने के बारे में खुद से सोचते हो। अब आप ऐसा सोचते हो कि कोई खुश नहीं रखेगा तो मैं खुद को खुश रखूँगा, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये, मैं खुद से कर लूँगा, मैं खुद से कर लूँगी। अब आए, अब आए हो आप इस एनर्जी में, इसी एनर्जी में लेकर आने के लिए ये PERSON आपको आपकी लाइफ के अंदर मिले हैं। द हायरोफेंट, द टेम्परेंस, ठीक है। आप में से काफ़ी सारे लोगों के अंदर स्पिरिचुअल नॉलेज थी, बहुत ज़्यादा विजडम था, बहुत ज़्यादा ज्ञान था, पास्ट का बहुत सारा नॉलेज था जिसे अनलॉक करना था, और उस, उस पास्ट की नॉलेज को अनलॉक तभी किया जा सकता था जब कोई आपको उस, उन चीज़ों पर ट्रिगर करता जिन चीज़ों पर आप अभी तक you know अपने आप को समझ नहीं पाए हैं, या जिन, जिन चीज़ों को लेकर आज भी आपके अंदर बहुत ज़्यादा ब्लॉकेजेस थे, उन ब्लॉकेजेस को ट्रिगर किया इस PERSON ने आकर, और जब वो ब्लॉकेज हील हुए तब जाकर आपके अंदर का डिवाइन विजडम जागा है, तब जाकर आपके अंदर की हीलिंग क्वालिटीज जागी हैं, तब जाकर आपके अंदर बैलेंस आया है, तब जाकर आपको पता चला है कि आप स्पिरिचुअली कितने मैच्योर हैं। ऑलरेडी आप पास्ट में अपना स्पिरिचुअल कनेक्शन बहुत स्ट्रांगली यूनिवर्स के साथ बना चुके थे। आप मतलब आप जो आपका डिवाइन के साथ कनेक्शन था वो पास्ट लाइफ में भी बहुत स्ट्रॉन्ग था, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको समझाने के लिए, ये चीज़ आपको बताने के लिए पर्सन आपकी लाइफ के अंदर आए हुए थे और ये पर्सन इसीलिए आपको मिले हैं, ठीक है। देखिए इमोशनल से शुरू होकर रीडिंग प्रैक्टिकल पे ख़त्म हुई है। आप हमेशा ना पूरी ज़िंदगी आपने इसमें निकाल दी कि लोगों, लोग क्या कहेंगे या फिर लोगों में आप उलझे रहे, आपका रियल व्यक्तित्व क्या है, रियल पर्सनालिटी क्या है, आप क्या हो, इस चीज़ पर आपने कभी ध्यान ही नहीं दिया। आपका ध्यान हमेशा इस पर लगा रहा कि लोग क्या सोचते हैं, लोग क्या कहते हैं, लोग लोग लोग, मतलब हमेशा आपका ध्यान लोगों पर रहा कि अ, लोगों को आपको प्रभावित करना है, लोगों के नज़रों में आपको जगह बनानी है, लोगों के नज़रों में आपको महान बनना है, लोगों के नज़रों में आपको कुछ बनना है, दुनिया को आपको दिखाना है कि आप कुछ हैं। हमेशा आपको एक वैलिडेशन की ज़रूरत थी। जब भी आपको कोई काम करना था तब आपको एक वैलिडेशन की ज़रूरत थी, कोई आकर आपको बाहर से अप्रिशिएट करे, ये सारी चीज़ें आपके अंदर थी जहाँ पर आपकी खुद की पर्सनालिटी पूरी तरीके से छुपी हुई थी, आपका रियल व्यक्तित्व पूरी तरीके से छुपा हुआ था। इस पर्सन को यूनिवर्स ने भेजा आपकी लाइफ में ताकि आपका रियल पर्सनालिटी, रियल व्यक्तित्व बाहर निकल कर आ सके और आपको समझ में आ सके कि आप रियलिटी में कौन हैं, ठीक है। आपने हमेशा मांगा, हमेशा दूसरों से एक्सपेक्ट किया, हमेशा दूसरों पर निर्भर रहे, हमेशा दूसरों के बारे में सोचा, दूसरे आपके बारे में क्या सोचते हैं इससे आपको बहुत फ़र्क पड़ता है, दूसरे आपको कितना अप्रिशिएट करते हैं इससे भी आपको बहुत फ़र्क पड़ता है, समाज में आपकी रिस्पेक्ट है कि नहीं, लोग आपको आ, ये समझ पाते हैं कि नहीं, वो समझ पाते हैं कि नहीं, इस तरह की सोच आपकी थी। मतलब आप बहुत ही ज़्यादा अपने आप को दूसरों की नज़रों में जज करते थे, यानी कि दूसरों के नज़रिए से अपने आप को आपने देखने की कोशिश की है, कभी खुद के नज़रिए से खुद को देखने की आपने कभी कोशिश नहीं की थी पास तक। इसकी वजह से इस पर्सन को यूनिवर्स ने आपकी लाइफ में ज़बरदस्ती भेजा ताकि आपको ये कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें सिखा सकें, ठीक है। कोई ना कोई इंसान आपकी लाइफ में ज़रूर आता है जो आपको लर्निंग देता है। अब ज़रूरी नहीं है कि वो ये आपका डिवाइन काउंटर पार्ट ही हो, ठीक है, या फिर उसके साथ आपका परमानेंट यूनियन है या फिर आपके साथ उसकी मैरिज है, ऐसा कोई ज़रूरी सीन नहीं होता है। आपके लिए ऐसा भी हो सकता है कि जो लेसन्स आपने लर्न नहीं किए उन लेसन्स को लर्न करा कराने के लिए किसी पर्टिकुलर इंसान को आपकी लाइफ के अंदर भेजा हो। अब स्पिरिचुअल साइन तो आपको मिलेंगे क्योंकि आप स्पिरिचुअल जर्नी में, पर ज़रूरी नहीं कि स्पिरिचुअल साइन जो आपको मिल रहे हैं वो उस पर्टिकुलर पर्सन के लिए मिल रहे हैं, ठीक है। ये दो बातों में बहुत डिफरेंस है, हाँ, ठीक है ना। तो आपकी ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दी है, ठीक है। इस इस मकसद से, इस चीज़ की वजह से कह लीजिए, इस पर्टिकुलर आपको इस तरीके से चीज़ें सिखाने के लिए इस पर्सन को आपकी लाइफ में स्पेशली यूनिवर्स के द्वारा भेजा गया था और इन्होंने अपना काम बखूबी किया है, क्योंकि क्वीन ऑफ शॉर्ट्स सिखाती हैं पर लास्ट में जो आप अब पहले नहीं थे ऐसे, लेकिन अब आप बन गए हो। क्वीन ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी दिखाती है कि आप पास्ट में ऐसे नहीं थे, लेकिन अब आपका प्रैक्टिकल साइड एक्टिव हो गया, बाउंड्री बनाना आपने सीख ली है, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना आपने सीख लिया है, स्पिरिचुअल नॉलेज आपके अंदर बढ़ गई है, बैलेंस आपके अंदर आ गया है और आपकी लाइफ पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो गई है।
अब यहाँ पर कुछ लोग जो हैं वो डिज़ायर में इस पर्सन की अटके हुए हैं। देखिए अगर किसी व्यक्ति के साथ आपका फ्यूचर नहीं है और अगर आप उसका पीछा करेंगे तो उससे आपको बहुत ट्रिगर्स मिलेंगे, ठीक है। और कोई इंसान अगर आपका आपके लिए है तो वो आपको मतलब बिन बिना किसी एफर्ट के या फिर ये कहें कि बिना you know ज़बरदस्ती उसे पकड़े, बिना उसे पकड़े आप उसे पा सकते हैं। वो अगर आपका है तो आपके पास ही घूम फिर कर आता है। इस वजह से ये चीज़ यहाँ पर निकल कर आई है। ओके सो गाइस इस वजह से आप इस पर्सन से मिले हैं। आपको ये रीडिंग कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं, आपसे कितना रेजोनेट हुई ये भी ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.